हेलो बच्चों, अब हम दो और तीन वर्णों को जोड़कर शब्द बनाना सीख गए हैं आज हम दिये गए चित्रों को पहचान कर शब्द लिखेंगे और अधूरे शब्दों को भी पूरा करेंगे इसके साथ ही हम आज का टास्क भी देखेंगे तो आओ हम शुरू करते हैं पेज नमबर 112 इस पेज पर आप सबसे पहले आज की दिनाग लिखेंगे यहां कुछ चित्र दिये गए हैं इन्हें पहचान कर इनका नाम लिखेंगे पहला चित्र किसका है? पहला चित्र मतर का है अब हम यहां लिखेंगे म, ट, र, मतर यहां किसका चित्र है? यहां महल का चित्र है अब हम यहां लिखेंगे म, ह, ल, महल यहां किसका चित्र है? यहां तो नयन का चित्र है मेरे साथ लिखो न, य, न, नयन यह क्या है? यह कलश है अब यहां लिखेंगे कलश कलश बहुत अच्छे बच्चो पीज नंबर 113 यहां भी हम सबसे पहले आज की देना क्लिक कर दिये गए चित्रों को पहचान कर उनका नाम लिखेंगे पहला चित्र किसका है? यह कलम का चित्र है अब हम यहां लिखेंगे कल ल म कलम यह क्या है? यह बतक है अब हम लिखते हैं ब त ख बतक यह किसका चित्र है? यह रबड का चित्र है र ब र रबड यह क्या है? यह बटन है ब त न बटन वेरी गुड बच्चों पेज नमबर 114 इस पेज पर दिये गए चित्रों के नाम अधूरे हैं उचित अक्षर लिख कर इनके नामों को हम पूरा करेंगे पहला चित्र मटर का है यहाँ म क्या आएगा यहाँ पर? त तो अब हम यहाँ लिखेंगे त म, त, र मटर दूसरा चित्र किसका है? यहाँ कलश का चित्र है अब हम यहाँ देखें क, ल, श यहाँ लिखेंगे श, कलश यहाँ किसका चित्र है? यहाँ नयन का चित्र है यहाँ क्या लिखा है? न, अब हम यहाँ लिखेंगे य, न, य, न, न, नयन यहाँ किसका चित्र है? यहाँ महल का चित्र है म यहाँ पर क्या आएगा? ह म हल महल यहाँ क्या है? यहाँ सडक है तो यहाँ स लिखकर अब हम पढ़ते हैं सडक सडक यहाँ क्या है? यहाँ कलम है क यहां लिखेंगे ल कलम कलम यह क्या है यह बटन है यहां ब लिखते हैं और शब्द को पढ़ते हैं बटन यह क्या है यहां एनक है यहां पर क्या आएगा यह न आएगा एनक यह क्या है यह मगर है मगर बहुत अच्छे बच्चो आओ बच्चो अब हम आज का टास्क देखें यह है हमारी किताब के पेज नमबर 110 और पेज नमबर 111 इन पेजों पर तीन वर्णवाले शब्द दिये गए है इन शब्दों को पढ़कर सुन्दर लिखावत में लिख कर पेज को पूरा कीजेगा बच्चो अब हमने दो वर्णवाले और तीन वर्णवाले शब्दों को पढ़ना और लिखना सीख लिया है घर पर इन्हें पढ़ने का और